Hello everyone, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Oliveboard Rajasthan पर। सो, देखिए, आज के इस वीडियो Session के साथ हम स्टार्ट करने वाले हैं Rajasthan Current Affairs की एक स्पेशल सीरीज़, जिसमें हम जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के जितने भी इम्पॉर्टेंट Current Affairs रहे हैं राजस्थान के, वो हम कवर करने वाले हैं। सितंबर एंड अगस्त में भी अगर कुछ मेजर इवेंट्स हुए हैं, मेजर कुछ चेंजेस हुए हैं, रीसेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं Rajasthan Current Affairs के, तो वो भी हम इन वीडियो सीरीज़ के थ्रू कवर करने वाले हैं, ताकि ये यूज़फुल रहे, हेल्पफुल रहे आपके जो भी आगे आने वाले आगामी एग्जाम्स हैं, चाहे वो RAS प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो या फिर पटवारी का एग्ज़ाम हो या फिर आपका वीडियो Gram Sevak का या फिर कोई भी जो 2021 में जो भी एग्ज़ाम्स करवाए जाएंगे, उन सब के लिए ये वीडियो सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। सो, आज के इस वीडियो के थ्रू हम इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ इन न्यूज़ जो भी जनवरी 2021 से जुलाई 2021 या फिर अगस्त एंड सितंबर 2021 में इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ जो न्यूज़ में रही उनको हम कवर करने वाले हैं। ओके, सो पहला जिस पर्सनालिटी को हम कवर कर रहे हैं क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट के थ्रू ही हम करेंगे। सो हम पहली पर्सनालिटी देखते हैं एंड इनका नाम क्या है, क्या इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, बात करते हैं। सो, देखिए, पहला क्वेश्चन आपके लिए है कि डीजी पुलिस महानिदेशक रैंक पर पदोन्नत होने वाली प्रदेश की पहली महिला पुलिस आईपीएस अधिकारी कौन है? सो, ऐसी कौन सी पहली महिला पुलिस आईपीएस अधिकारी हैं जिनको डीजी रैंक महा महानिदेशक रैंक पे पदोन्नत किया गया है? ओके, तो इनका नाम है नीना सिंह। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके लिए रहने वाला है। नीना सिंह, ज़रूर आप इनका नाम ध्यान में रखेंगे। 1980 बैच से ये जो है 1980 का जो बैच है उससे ये आईपीएस हैं। आईपीएस उमेश मिश्रा का और साथ में ही नीना सिंह, इनको अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक से अब डीजी रैंक पे पदोन्नत किया गया है। एंड नीना सिंह, इनके पास फिलहाल civil rights and anti human trafficking की कमांड थी। मेन चीज़ आप ध्यान में रखेंगे कि पहली जो हमारे प्रदेश की पहली महिला पुलिस आईपीएस जिनको डीजी पुलिस महानिदेशक रैंक पर पदोन्नत किया गया है, कौन है? नीना सिंह है। ज़रूर आप इनके बारे में ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम देखते हैं ये है 7 जुलाई 2021 को हमें पता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी 7 जुलाई 2021 को। डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि हमारा जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसको चेंज किया गया था, उसमें कुछ विस्तार किया गया, कुछ चेंजेस किए गए, कुछ लोगों की मिनिस्ट्रीज़ ली गई, किन्हीं को मिनिस्ट्रीज़ दी गई, तो ये कुछ चेंजेस किए गए थे अभी जुलाई 2021 में। मेन चीज़ है राजस्थान के कॉन्टेक्स्ट में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई क्या? हाँ, यहाँ पे हमारे राजस्थान से कितने 4 सांसद हैं जिनके पास अब मिनिस्ट्री या फिर कुछ ना कुछ पोर्टफोलियोज़ हैं। सो आपको ज़रूर इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम्स के अंदर। आपको क्या चीज़ ध्यान में रखनी है? आपको ध्यान में रखना होगा मिनिस्टर का नाम एंड उनके पास कौन सा पोर्टफोलियो या फिर मिनिस्ट्री है। सो, पहला हम देखेंगे गजेंद्र सिंह शेखावत, इनके बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं, पहले से ही ये जल शक्ति मिनिस्ट्री इनके हाथ में थी। सो गजेंद्र सिंह शेखावत ये संभाल रहे हैं जल शक्ति मिनिस्ट्री को। नेक्स्ट अर्जुन राम मेघवाल है, ये संसदीय मामले पार्लियामेंट्री अफेयर्स से रिलेटेड जो पोर्टफोलियो है मिनिस्ट्री इन्हीं को दिया गया है।
नेक्स्ट जो सांसद है इनका नाम है काले कैलाश चौधरी, इनको कृषि मंत्रालय दिया गया है। भूपेंद्र यादव को दिया गया है जो आपके <clears throat> वन पर्यावरण से रिलेटेड और श्रम मंत्रालय, दो दिए गए हैं भूपेंद्र यादव को, श्रम मंत्रालय और वन पर्यावरण से रिलेटेड। तो चार सांसद हैं जिनको मिनिस्ट्री दी गई है, ज़रूर आप ध्यान में रखेंगे। फिर इसी टाइम के अंदर कुछ और भी चेंजेस की गए, जैसे कि अश्विन वैष्णव जो हैं ओडिशा से, ये राज्यसभा सांसद हैं लेकिन ये पाली से बिलोंग करते हैं। सो पाली राजस्थान के मूल निवासी हैं अश्विन वैष्णव और इनको रेल मंत्री बनाया गया है। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे, रेल मंत्री बनाया गया है अश्विन वैष्णव को, पाली से ये बिलोंग करते हैं, इनका मूल निवासी हैं ये कहाँ के, पाली से। एंड कहाँ से ये राज्यसभा के सांसद हैं, कहाँ से हैं ये भी ध्यान में रखिएगा, ओडिशा से हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं और कुछ चीज़, कोटा बूंदी से एक सांसद हैं ओम बिरला जी। ओम बिरला जी का आपने नाम सुना होगा, ये वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं, हमारी जो लोकसभा है उसके ये स्पीकर हैं। ओके, सो ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ मेजर चेंजेस किए गए थे, इनके बारे में आप ध्यान में रखेंगे। और एक्स्ट्रा फैक्ट आप जो यहाँ पे ध्यान में रखेंगे कि हमारे यहाँ पे जो आपका लोकसभा है और राज्यसभा में राजस्थान से कितने मेंबर्स जाते हैं। सो लोकसभा के अंदर जाते हैं हमारे राजस्थान से 25 मेंबर्स एंड राज्यसभा में जाते हैं 10 मेंबर्स। सो ये कुछ मेजर चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी होगी अभी जो मंत्रिमंडल का विस्तार किया इससे रिलेटेड। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने वर्ष 2021-22 के लिए गठित की गई समितियों में जन लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है किसको? ओके, सो ये क्वेश्चन है कि हमारे जो अध्यक्ष हैं, पहली चीज़ एक चीज़ आपने यहाँ से ध्यान में रखी कि अध्यक्ष जो है हमारे, हमारी जो विधानसभा है उसके स्पीकर कौन है, अध्यक्ष कौन है, सीपी जोशी जी हैं। अब ये जो सीपी जोशी जी हैं इन्होंने कुछ समितियां गठित की हैं। तो हमारी जो जन लेखा समिति, ऐसी कुछ कमेटीज़ बनाई जाती हैं, पार्लियामेंट्री कमेटीज़, जिनका काम होता है पार्लियामेंट के अंदर कुछ चीज़ें क्रियान्वयन करवाने के लिए। तो ये जन लेखा समिति का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है, गुलाबचंद कटारिया जी को नियुक्त किया गया है। फिर आप देखें नेक्स्ट जो हम इससे रिलेटेड और क्या-क्या Current Affairs यहाँ से निकाल सकते हैं कि राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष जो सीपी जोशी हैं, इन्होंने राजस्थान विधानसभा के प्रक्रिया के लिए चार वित्तीय और पंद्रह अन्य समितियों का गठन किया है। अब ये फैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए कि चार वित्तीय और पंद्रह अन्य समितियों का गठन किया गया है। अगर आपको पता है अभी जो बाईस सितंबर को पेपर हुआ है कॉलेज लेक्चरर का, उसमें एक सिंपल स्टेटमेंट के फॉर्म में दिया गया था कि हमारे यहाँ पे जो राजस्थान के अंदर विधानसभा है वहाँ पे चार वित्तीय समितियाँ होती हैं और अट्ठारह अन्य समितियाँ होती हैं, ऐसे करके कुछ कोई क्वेश्चन दिया गया था। दैट मीन्स आपको पता होना चाहिए कितनी वित्तीय समितियाँ होती हैं, टोटल कितनी समितियाँ होती हैं, इन सब चीज़ों के बारे में भी ध्यान हो आपको। सो चार वित्तीय समितियाँ और पंद्रह अन्य समितियाँ अभी गठित की गई हैं।
अब सारी समितियों को आपको याद करने का ज़रूरत नहीं है, कुछ दो तीन समिति होती हैं जिनके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि उसको कौन अभी जो है उसके अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। सो जन लेखा समिति का गुलाब चंद कटारिया है, इनके बारे में हमने पढ़ा। नेक्स्ट हम देखते हैं एक प्राकलन समिति क, एस्टिमेट्स कमेटी जिसे हम बोलते हैं। सो प्राकलन समिति एस्टिमेट्स कमेटी क के बनाए गए हैं राजेंद्र पारीक को नियुक्त किया गया है उसका अध्यक्ष। और प्राकलन समिति ख, एक और दूसरी जो प्राकलन समिति है उसको बनाया है दयाराम का, ठीक है, दयाराम परमार को। सो श्री दयाराम परमार प्राकलन समिति ख के अध्यक्ष हैं, प्राकलन समिति क के अध्यक्ष राजेंद्र पारीक हैं एंड जन लेखा समिति के अध्यक्ष गुलाबचंद कटारिया हैं। फिर हम देखते हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री हमारे जो फॉर्मर सीएम थे वसुंधरा राजे जी, इनको नियम समिति जिसे हम बोलते हैं रूल्स कमेटी और सदाचार समिति, इन दोनों के अंदर इनको शामिल किया गया है। सो यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपसे। तो श्रीमती वसुंधरा राजे, इनको कौन सी दो कमेटीज़ में इंक्लूड किया गया है? एक तो नियम समिति के अंदर और एक सदाचार समिति के अंदर। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई इनसे रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम बात करते हैं। राज्य सरकार ने किस पूर्व आईएएस अधिकारी को स्वायत्त शासन, नगरीय विकास और आवासन विभाग का सलाहकार नियुक्त किया है? ये है जीएस संधू। बस एक सिंपल सा और इम्पोर्टेंट सा फैक्ट है कि हमारे यहाँ पे एक आईएएस अधिकारी हैं राजस्थान काडर से, उनको स्वायत्त शासन और नगरीय शासन और आवासन विभाग का सलाहकार नियुक्त किया गया है, जीएस संधू जी को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान राज्य में शिक्षा के क्षेत्र में किस नए जो है अलग-अलग विभिन्न नवाचारों और उत्कृष्ट प्रबंधन के लिए world education leader of the year award दिया गया है। ये कौन सी एक ऐसी पर्सनालिटी है राजस्थान की जिनको ये अवार्ड मिला है? तो ये है गोविंद सिंह जी डोटासरा, हम जानते हैं इनको, ये शिक्षा राज्य मंत्री हमारे स्टेट के जो है शिक्षा मंत्री हैं। सो इनको कौन नहीं जानता, Govind Singh Dotasra. And world education leader of the year इनको अवार्ड मिला है। अब इनको ये अवार्ड मिला है, क्या इनोवेशंस किए इस सरकार ने, कुछ इनोवेशंस किए होंगे, कुछ इन्होंने इनिशिएटिव्स लिए होंगे, इसीलिए इनको ये अवार्ड मिला है। सो उन इनिशिएटिव्स के बारे में भी हम देख लेते हैं, बिकॉज अगेन यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस अभी पूछे जा रहे हैं। अगेन अभी जो राजस्थान के अंदर आपके आरपीएससी ने जो कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम करवाया, उसमें उन्होंने पूछा कि प्रोजेक्ट स्माइल किससे रिलेटेड है, प्रोजेक्ट स्माइल क्यों बनाया गया है। सो प्रोजेक्ट स्माइल पहली चीज़ ये एजुकेशन से रिलेटेड एक इनिशिएटिव है हमारी सरकार का। क्या है इसमें, व्हाट्सएप ग्रुप्स बना दिए गए, क्योंकि अब जो स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, वो स्कूल तो जा नहीं रहे थे, तो उनके लिए व्हाट्सएप ग्रुप्स बनाए गए जहाँ पे उनके साथ स्टडी मटीरियल और ये सब कुछ शेयर किया गया। नेक्स्ट एक हवा महल प्रोग्राम बनाया गया, ये एक डिजिटल प्रोग्राम था प्राइमरी स्कूलिंग में जो बच्चे हैं उनको दिखाने के लिए हवा महल प्रोग्राम।
ओके, सो आपसे प्रोजेक्ट स्माइल पे क्वेश्चन ऑलरेडी बन चुका है। Then हमसे पूछा जा सकता है हवा महल प्रोग्राम किससे रिलेटेड है, और आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जा सकता है कि हवा महल को रेनोवेट करवाने के लिए या फिर किसी भी तरीके से भी घुमा फिरा के ऑप्शंस बनाए जा सकते हैं। हवा महल प्रोग्राम किससे रिलेटेड है? डिजिटल प्रोग्राम है, प्राइमरी स्कूलिंग से जो रिलेटेड बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे जो स्कूल जाते हैं उनको डिजिटल प्रोग्राम, उनको एक डिजिटल प्रोग्राम दिखाया जाता है, उसको बोलते हैं हवा महल प्रोग्राम। नेक्स्ट जो एक और इनिशिएटिव इन्होंने हमारी सरकार ने लिया है, इसे बोलते हैं आओ घर से सीखें प्रोग्राम। ये आओ घर से सीखें प्रोग्राम क्या है, इसके अंदर जो टीचर्स हैं पूरा आपके सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए उन बच्चों के घर जाते हैं। टीचर्स एक एक स्टूडेंट के घर जाएंगे एंड उनको कुछ ना कुछ जो है ट्यूशन्स पढ़ा के या फिर उनको पढ़ाना, उनको स्टडी मटेरियल देना, होमवर्क देना, ये सब कुछ किया जाएगा वो आओ घर से सीखे प्रोग्राम के अंदर। तो ये भी हमसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, इन सब में सबसे इम्पॉर्टेंट ये भी है, इसको हम बोलते हैं शिक्षा वाणी और शिक्षा दर्शन। ये भी एक इनिशिएटिव है, हाँ, कोविड नाइन्टीन के टाइम ही हमारी सरकार ने लिया। क्या है ये कि एक तो है शिक्षा वाणी और एक है शिक्षा दर्शन। इसके अंदर जो डीडी राजस्थान आपका चैनल है उसके ऊपर कुछ ना कुछ पढ़ाई से रिलेटेड ऐसे वीडियोस आपने देखे होंगे कभी चैनल को इधर उधर करते हुए कि कुछ ना कुछ पढ़ाई से रिलेटेड जो दूरदर्शन चैनल है वगैरह पे दिखाए जाते हैं, जहाँ पे टीचर्स बैठ के पढ़ा रहे होते हैं। सो एक तो डीडी राजस्थान पे शिक्षा दर्शन जो है वो उसको उसकी ब्रॉडकास्टिंग की जाएगी, और शिक्षा वाणी होगा कि रेडियो के थ्रू, ठीक है, ऑडियो के थ्रू बच्चे पढ़ लें तो शिक्षा वाणी रेडियो के लिए। सो शिक्षा वाणी एंड शिक्षा दर्शन, ये कुछ जो है मेजर इवेंट्स रहे, कुछ मेजर इनिशिएटिव्स थे जो कि हमारी सरकार ने लिए एजुकेशन से रिलेटेड, और उनको अवार्ड भी मिला गोविंद सिंह डोटासरा जी को, जो कि शिक्षा मंत्री हैं। किस में कौन सा अवार्ड का नाम क्या है? World education leader of the year award. Next question हम देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र मामलों की bureau of inter parliamentary union, क्या नाम है इसका? IPU, inter parliamentary union. Okay, so ये इसकी जो स्थायी समिति है इसका सदस्य राजस्थान से कौन मनोनीत किया गया है? सो, एक सिंपल सा फैक्ट है कि जो हमारे यहाँ पे राजसमंद से जो दिया कुमारी जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, सांसद हैं, इनको inter parliamentary union, inter parliamentary union के अंदर स्थायी समिति जो वहाँ की एडहॉक समिति है, कमेटी है, उसके अंदर उसका जो है एक मेंबर उनको मनोनीत किया गया है। सो आईपीयू है क्या? आईपीयू एक वैश्विक संगठन है, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि राजनीतिक बहुपक्षीय, जहाँ पे बहुत सारे अगर मतलब कि डिबेट्स वगैरह की जाती हैं, इंपॉर्टेंट इश्यूज उठाए जाते हैं एंड उससे रिलेटेड वार्ता, डिबेट वगैरह ये सब किए जाते हैं। तो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, किसको आईपीयू की स्थायी समिति का सदस्य मनोनीत किया गया है? दिया कुमारी को। ये राजसमंद से आपके जो है लोकसभा के अंदर सांसद है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, राजस्थान राज्य आवासन मंडल का अध्यक्ष किसने संभाला है? यह है शांति धारीवाल। एक सिंपल सा फैक्ट, शांति धारीवाल ये राजस्थान राज्य आवासन मंडल के इनका अध्यक्ष जो है अभी इन्होंने पद संभाला है अध्यक्ष की तहत। देन नेक्स्ट क्वेश्चन जिसके बारे में हम बात करते हैं कि नगरीय विकास मंत्री वित्त विभाग राजस्थान सरकार की ओर से जारी अधिसूचना के द्वारा गठित छठे राज्य वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है। ऊपर वाला पार्ट आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं किसने गठित किया, बस आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि हमारा जो छठा राज्य वित्त आयोग है, सिक्स्थ फाइनेंस कमीशन, ठीक है, राजस्थान का सिक्स्थ फाइनेंस कमीशन गठित कर दिया गया है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। किसने, कौन इसके अध्यक्ष बने हैं? प्रद्युमन सिंह। प्रद्युमन सिंह जो है वो इसके अध्यक्ष बने हैं। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और मेजर फैक्ट ये रहने वाला है। Pradyuman Singh sixth finance commission के हेड बने हैं। देन ये लक्ष्मण सिंह और साथ में अशोक लाहोटी इनके साथ मेंबर्स हैं। ये तीनों ही मेंबर्स के नाम आपको ज़रूर याद में होने चाहिए। एक तो प्रद्युमन सिंह का, एक लक्ष्मण सिंह का और एक अशोक लाहोटी का। अशोक लाहोटी, प्रद्युमन सिंह एंड लक्ष्मण सिंह, इन तीनों ही के नाम आपको पता होना चाहिए। हमारा सिक्स्थ फाइनेंस कमीशन है, इसको गठित कर दिया जा चुका है। नाउ हम बात करते हैं कि फाइनेंस कमीशन होता क्या है, फाइनेंस कमीशन क्या होता है, ओके, या वित्त आयोग क्या होता है। सो, अगर हम बात करें फाइनेंस कमीशन या वित्त आयोग, ये एक बॉडी होती है जो कि काम करती है कि किस तरीके से टैक्सेस को डिस्ट्रीब्यूट किया जाना चाहिए। जैसे आपने सुना होगा fifteenth finance commission, fourteenth finance commission, तो वो बना बताती है जब सेंटर लेवल पे फाइनेंस कमीशन होती है, जो नेशनल फाइनेंस कमीशन होती है, वो बताती है कि स्टेट का कितना हिस्सा होगा टैक्सेस, जो भी टैक्सेस कलेक्ट होते हैं स्टेट के पास कितना पैसा जाएगा, सेंटर उसका कितना इकट्ठा करे, मतलब पैसा लेगा अपने पास। सो वो फाइनेंस कमीशन बना बताता है। सो इसी तरीके से स्टेट लेवल पे भी जो है फाइनेंस कमीशन सेटअप की जाती है। तो ये जो सिक्स्थ फाइनेंस कमीशन अभी राजस्थान में सेटअप कर दी गई है, इसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। जो भी मेंबर्स हैं इनके बारे में आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। ओके, देन हम बात करते हैं कि इसका कार्यकाल कितना रहने वाला है। ठीक है, इसका कार्यकाल एक अप्रैल दो दो हज़ार बीस से पाँच साल तक के लिए राज्य करों में हिस्सेदारी को लेकर ये रिपोर्ट देगा कि एक अप्रैल, हालांकि वो काफ़ी मतलब कि गैप के बाद इसको बनाया गया था, फाइनेंस कमीशन पहले ही गठित कर जी कर दी जानी चाहिए थी, लेकिन थोड़ा गैप के गैप लेके उसके बाद करा गया गया है। लेकिन हमें ध्यान में रखना है कि एक अप्रैल दो हज़ार बीस से पाँच साल तक के लिए राज्य के करों में कितनी हिस्सेदारी होगी, पंचायत समितियों को कितना दिया जाए, जो आपके लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में जो लोकल बॉडीज़ हैं उनको कितना दिया जाए, इस सब के डिसीजन फर्स्ट अप्रैल 2020 से पाँच साल तक की जो रिपोर्ट है ये देंगे।
देन इससे रिलेटेड और कुछ फैक्ट्स हम कवर कर लेते हैं। राज्य वित्त आयोग का गठित कौन से आर्टिकल के तहत होता है? आर्टिकल कौन सा है? Article 243 I state finance commission का आर्टिकल है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है बिकॉज अभी अगर आपने आरपीएससी के पेपर्स अभी नहीं, इनफैक्ट जितने भी आप पेपर्स आप आरपीएससी के देखें उसमें ज़रूर किसी ना किसी कमीशन, चाहे वो state human rights commission, national human rights commission, state finance commission, state election commission, राज्य वित्त आयोग, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उनका आर्टिकल, वो किस दिन गठित किया गया, कौन से रूल्स के थ्रू, कौन से एक्ट के थ्रू, वो सब कुछ आपको पता होना चाहिए। सो अभी हम बात कर रहे हैं राज्य वित्त आयोग की। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल 243 आई, इसके तहत इसको किया गया है। नाउ 1992 में हमें पता है कि कुछ संविधान में संशोधन किए गए थे एंड किस तरीके से पंचायती राज सिस्टम जो इलेवेंथ जो है आपके स्केड्यूल डाला गया, ट्वेल्थ स्केड्यूल डाला गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एंड बहुत सारे मेजर चेंजेस पंचायती राज और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट से किए गए। ओके, तो यहीं से उत्पत्ति, मतलब हम मान सकते हैं ओरिजिन स्टेट फाइनेंस कमीशन का आता है। अनुच्छेद 280, आर्टिकल 280 जो है वो फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करता है। हमारा जो नेशनल फाइनेंस कमीशन है उसका अनुच्छेद कौन सा है? आर्टिकल 280 है। अब इसके तहत 1993 से देश के सभी राज्यों में राज्य वित्त आयोग का गठित किया, मतलब 1993 में बोल दिया गया कि सारे जो जितनी भी सरकारें हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, इनको राज्य वित्त आयोग का गठन करना है। सो इसीलिए हम देखते हैं हमारे यहाँ पे पाँच फाइनेंस कमीशन आ चुके हैं। सो पहला 1995 से 2000 के बीच में रहा, कृष्ण कुमार गोयल के बीच में उनकी अध्यक्षता में रहा। फिर 2000 से 2005 में हीरा राम जो है देवपुरा, उनके अध्यक्षता में रहा। 2005 से 2010 में मणिक चंद सुराना की अध्यक्षता में रहा। 2010 से 15 में बीडी कल्ला थे। 2015 से 2020 में श्रीमती ज्योति किरण शुक्ला थी। एंड ये कुछ जो अभी तक ही हमारे पांच फाइनेंस कमीशन है, इनके बारे में हमने बात करी। सो अगर हम सिक्स्थ फाइनेंस कमीशन की बात कर रहे हैं तो हमें पांचों फाइनेंस कमीशन, इनके कौन कौन अध्यक्ष थे, ये चीज़ें भी हमें थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए जो हमने यहाँ पे कवर की। नेक्स्ट क्वेश्चन हम उठा रहे हैं वो है बीकानेर तकनीकी विश्वविद्यालय का नया कुलपति किसे बनाया गया है। ठीक है, सो ये है अम्बरीश शरण विद्यार्थी। सो बीकानेर तकनीकी एक टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, कहाँ पे? बीकानेर के बीकानेर के अंदर। तो उसका कुलपति जो है वाइस चांसलर किसे बनाया गया है? तो ये है अम्बरीश शरण विद्यार्थी, इनको बनाया गया है नया वाइस चांसलर। अब इनका जो टाइम पीरियड है ये तीन वर्ष अथवा मतलब थ्री इयर्स या फिर सेवेंटी इयर्स ऑफ एज रहने वाला है। या तो तीन वर्ष कंप्लीट हो जाए, अगर सत्तर साल पहले कंप्लीट होता है तो वहाँ पे उनका टेन्योर ख़त्म हो जाएगा। ये चीज़ हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप ज़रूर ध्यान में रखें। अम्बरीश शरण विद्यार्थी इनका नाम बीकानेर टेक्निकल यूनिवर्सिटी के नए वाइस चांसलर इनको नियुक्त किया गया है। नाउ किसने किया है? हमारे जो गवर्नर है राजस्थान के, उन्होंने किया था नियुक्त। ये चीज़ भी इतना इम्पोर्टेंट नहीं, ये मेजर फैक्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है कि राज्य में कोटा के बाद बीकानेर में दूसरा तकनीकी विश्वविद्यालय है। सो हमारे यहाँ पे दो टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हैं, एक कोटा के अंदर है और एक बीकानेर के अंदर। सो कोटा एंड बीकानेर में दो टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हमारे यहाँ राजस्थान में, एक कोटा एंड एक बीकानेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के पुलिस आयोग का सचिव बनाया गया है किसको? भूपेंद्र कुमार को। ओके, भूपेंद्र कुमार राजस्थान पुलिस आयोग के सचिव नियुक्त किए गए हैं। एक और फैक्ट हम कवर करते हैं यहाँ पे कि मोहन लाल लाठर जो है वर्तमान में राजस्थान पुलिस के महानिदेशक हैं। ठीक है, सो राजस्थान पुलिस के महानिदेशक कौन है? मोहन लाल लाठर है। इनसे क्वेश्चन ऑलरेडी कुछ एग्जाम्स में पूछा जा चुका है आरपीएससी द्वारा, जो भी रिसेंट टाइम में कुछ पेपर्स करवाए गए, एंड हो सकता है फ्यूचर में भी पूछ लिया जाए 2021 के दौरान जो भी एग्जाम्स होंगे। सो आप ध्यान में रखेंगे मोहनलाल लाठर ये वर्तमान में राजस्थान पुलिस के महानिदेशक हैं, director. Okay, and Rajasthan police आयोग का सचिव कौन है? भूपेंद्र कुमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, इंपॉर्टेंट है कि प्रदेश में नए लोकायुक्त के रूप में शपथ ग्रहण की है किसने? ये की है पूर्व न्यायाधीश हैं प्रताप सिंह कृष्णा लोहरा। ठीक है, इन्होंने की है, प्रताप कृष्ण लोहरा ने की है, प्रताप कृष्णा लोहरा ने की है, जो कि पूर्व न्यायाधीश हैं एंड प्रदेश के ये नए लोकायुक्त के रूप में इन्होंने शपथ ग्रहण की है, नए लोकायुक्त इनको नियुक्ति मिली है। नाउ ये जो पद था लोकायुक्त का पद, ये पिछले दो वर्ष से रिक्त चल रहा था, खाली चल रहा था। एंड लोकायुक्त के पद पर का जो कार्यकाल है ये कितना होता है? ये पाँच साल का होता है। ठीक है, लोकायुक्त का जो पद है पाँच साल का होता है। इसके बारे में आप ध्यान में रखेंगे कि फाइव इयर्स जो है लोकायुक्त का टाइम पीरियड रहता है। देन आपके बीच में जो गवर्नमेंट आई थी उन्होंने एट इयर्स इसका जो है आठ वर्ष कर दिया था, लेकिन अब फिर से इसको घटा के पाँच वर्ष कर दिया गया है। तो पुरानी अगर आप कुछ मैगजीन्स पढ़े तो उसमें आपको एट इयर्स भी देखने को मिल सकता है। आपको ध्यान में रखना है कि नहीं, अभी जो कार्यकाल है वो फिर से पाँच वर्ष कर दिया गया है। ठीक है, सो फाइव ईयर्स फिर से टर्म कर दिया गया है लोकायुक्त का। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं कि राजस्थान जो कर्मचारी चयन बोर्ड है या फिर R S M S S B जो है, इसका अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, इसका अध्यक्ष जो है किसे नियुक्त किया गया है उनके बारे में बात करते हैं। यह है हरि प्रसाद शर्मा, इनको अध्यक्ष नियुक्त किया गया है हरि प्रसाद शर्मा को। <clears throat> हरि प्रसाद शर्मा को R S M S S B का जो है नया अध्यक्ष नया अध्यक्ष जो है नियुक्त किया गया है। फिर इससे पूर्व बी एल जाटावत, इनके इस्तीफे से ये पद, पद जो है रिक्त चल रहा था, तो इससे पहले रिज़ाइन किसने किया था? बी एल जाटावत ने रिज़ाइन किया था। तब से ये R S M S S B का जो अध्यक्ष है उसका जो पोस्ट है ये खाली चल रही थी, रिक्त चल रहा था। अभी किसे लिया है? हरि प्रसाद शर्मा जी को लिया है। अब इनके साथ ही और कुछ दो मेंबर्स को लिया गया, डॉक्टर राम सिंह मीना को और डॉक्टर इरफान मेहर को, इनके साथ सदस्य R S M S S B का जो है सदस्य नियुक्त किया गया है। हरि प्रसाद शर्मा बोर्ड के तीसरे अध्यक्ष हैं। आजकल इन बोर्ड्स पे आरपीएससी के कौन-कौन से मेंबर्स हैं, आरपीएससी के अगर आप देखेंगे कॉलेज लेक्चरर का जो पेपर लिया गया अभी, उसमें पूछा गया कि ऐसे कौन-कौन सी फीमेल आरपीएससी के मेंबर्स हैं जो कभी यूपीएससी के भी मेंबर्स रहे हैं। सो, मतलब आपको इन बोर्ड के आरएसएम, अगर आरएसएमएसएसबी कोई एग्ज़ाम करवा रहा है, सबॉर्डिनेट बोर्ड कोई एग्ज़ाम करा रहा है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि भाई इनसे रिलेटेड, अध्यक्ष से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो इन कुछ फैक्ट्स के बारे में भी आप ध्यान में रख लेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है किसे, ठीक है। तो स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन का अध्यक्ष किसको चुना गया है, इसके बारे में बात की जा रही है। ये क्वेश्चन है कि स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन राज्य मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। सो इसका आंसर रहेगा पूर्व न्यायाधीश थे गोपाल कृष्ण व्यास, इनको नियुक्त किया गया है स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन का अध्यक्ष। ओके, अब ये अध्यक्ष के अलावा, ये इनके अलावा महेश गोयल को इसका एक मेंबर भी बनाया गया है, ठीक है। सो महेश गोयल को एक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है एंड जो इसका अध्यक्ष है उसके रूप में किसको किया गया है, आपके न्यायाधीश गोपाल कृष्ण व्यास को किया गया है। देन हम याद रखेंगे कि ये जो कार्यकाल है पाँच से घटाकर, अब हमें स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन का टाइम पीरियड पूछा जा सकता है कि इन अध्यक्ष और इनके जो मेंबर्स हैं इनका टाइम पीरियड कितना रहता है। इनका टाइम पीरियड कितना रहता है, थ्री इयर्स, ठीक है। सो इनका जो है थ्री इयर्स कर दिया गया है, पहले पाँच वर्ष हुआ करता था लेकिन अब ये तीन साल कर दिया गया है। एक अमेंडमेंट आया था दो हज़ार उन्नीस में, उसके थ्रू एक संविधान संशोधन करके जो टाइम पीरियड है एन एच आर सी का भी, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के जो अध्यक्ष होते हैं, मेंबर्स होते हैं उनका भी, and state human rights commission के मेंबर्स और इनका भी, वो अमेंडमेंट में हम डिटेल में आ, आ, मतलब यहाँ पे हम नहीं कवर करते हैं, बस आपको इतना ध्यान में रखना है कि थ्री इयर्स जो है यहाँ पे किया गया। सो, कार्यकाल पाँच से घटाकर तीन वर्ष करने के बाद आयोग में पहली बार ये नियुक्तियाँ हुई हैं। नाउ ये जो स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन है ये 18 जनवरी 1990 को इसको गठन करने की सूचना दी गई थी एंड मार्च 2000 से ये आयोग जो है क्रियाशील हो गया था, मतलब कि ये इम्प्लीमेंट, मतलब कि कम्प्लीटली ऑपरेशनल हो गया था। सो ये दोनों ही डेट्स आपको ध्यान में रखनी होगी कि एक तो 18 मार्च 1990 को इसकी गठन की अधिसूचना की गई थी, पूछा जा सकता है नोटिफिकेशन, एंड कब से ये क्रियाशील हो गया, मार्च दो हज़ार, दो हज़ार से। सो अभी के जो पेपर्स हैं उसके अंदर ये आपसे पूछा जा सकता है कि इन आयोग से रिलेटेड जो है डेट कब ये क्रियाशील हो गए, कब इनका गठन किया गया, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं एंड और आगे भी पूछे जाएंगे। सो ये कमीशंस आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देन हम बात करते हैं संशोधित अधिनियम 2006 के अनुसार जो राज्य मानवाधिकार आयोग है इसके अंदर वन प्लस टू का सिस्टम होता है कि एक तो अध्यक्ष होंगे एंड बाकी जो रेस्ट है दो और सदस्य होंगे इसके अंदर, ठीक है। सो एक टू सिक्स के अंदर भी एक अमेंडमेंट आया था जिसके थ्रू बोला गया कि एक तो अध्यक्ष होगा एंड दो इसके अंदर जो है दूसरे सदस्य होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा की ओर से एक आयोजन हुआ था, कथक महोत्सव आयोजन किया गया था, ये एक प्रोग्राम आयोजन किया गया था। राष्ट्रीय नृत्य गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया है एक राजस्थानी को। कौन है वो? उनका नाम है मिताली घोष। आपको नाम ये ध्यान में रखना होगा, मिताली घोष। गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा ने एक प्रोग्राम, एक महोत्सव आयोजन करवाया, राष्ट्रीय नृत्य गुरु की इसके अंदर उपाधि दी गई। किसे दी गई, किसको सम्मानित किया गया इस उपाधि से? मिताली घोष को किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ऑलरेडी इन पे क्वेश्चन बन चुका है एंड फिर से रिपीट किए जा सकते हैं because RPSC और जो अधीनस्थ बोर्ड है उसमें क्वेश्चंस भी रिपीट किए जाते हैं। सो, राजस्थान पर जो राजपथ पर जो सेवेंटी सेकेंड सेवेंटी सेकेंड जो आपके गणतंत्र दिवस था उसके अंदर परेड फ्लाइट पास्ट का नेतृत्व करने वाली पहली महिला पायलट कौन है? इनका नाम है स्वाति राठौड़। ये नागौर की रहने वाली हैं एंड नागौर कभी कभी डिस्ट्रिक्ट्स भी पूछ लिए जाते हैं कि आपको पर्सनालिटी का नाम बता दिया जाएगा एंड पूछेंगे ये कौन से ज़िले से संबंध रखते हैं। सो स्वाति राठौड़ कहाँ से? नागौर की रहने वाली हैं एंड वायुसेना की फ्लाइट लेफ्टिनेंट स्वाति राठौड़ ऐसा करने वाली वे देश की पहली महिला पायलट बन चुकी हैं, फर्स्ट है एंड देश की हैं, प्रदेश भी नहीं, आपको ध्यान में रखना है। ये इंडिया की पहली महिला पायलट बन चुकी है जिन्होंने गणतंत्र दिवस परेड में फ्लाइट पास्ट का नेतृत्व करना था, ठीक है, फ्लाइट पास का नेतृत्व किया था एंड ये फर्स्ट फीमेल है पूरे इंडिया की। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको डेफिनेटली यहाँ पे कवर करनी होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं राज्य पर्यटन सलाहकार समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया है। एक इम्पॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, पूछे जाते हैं इस तरीके के क्वेश्चंस। सो हमारा जो राज्य पर्यटन सलाहकार समिति है, अब राजस्थान के अंदर एक पर्यटन सलाहकार समिति बनाई गई, हमारे यहाँ पे एक पर्यटन नीति लाई गई थी, तो ये दोनों नीति भी आप ध्यान में रख लीजिएगा। रीसेंट टाइम में ही एक पर्यटन नीति राजस्थान के अंदर 2020 में 9 सितंबर 2020 को एक पर्यटन नीति लाई गई थी and Rajasthan eco tourism policy 2021 में अभी ही इसको मंजूरी मिली है, बिल्कुल हाल में जुलाई 2021 के अंदर। So Rajasthan eco tourism policy ये 10 साल के लिए लाई जाएगी एंड पर्यटन नीति 2020 जो लाई गई थी, पर्यटन पॉलिसी, टूरिज्म पॉलिसी जो है, ये 9 सितंबर 2020 को। तो ये डेट्स पूछे जाते हैं, इस तरीके से हमें डेट्स पूछे जाती हैं राजस्थान के Current Affairs में कि पर्यटन पॉलिसी पूछ लेंगे आपसे, सोलर पॉलिसी पूछ लेंगे राजस्थान का। सो, इसके अंदर अभी आपको ध्यान में रखना है कि पर्यटन नीति लाई गई थी कब, 9 सितंबर 2020 को लाई गई एंड इसमें बोला गया था कि हम एक राज्य पर्यटन सलाहकार समिति बनाएंगे।
तो क्वेश्चन ये है, इसका अध्यक्ष कौन है? इसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री को बनाया जाता है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। दूसरी चीज़, हमने अभी हाल ही में एक राजस्थान इको टूरिज्म पॉलिसी भी लाए हैं। ये टेन ईयर्स के लिए इसका टाइम पीरियड कितना रहने वाला है? दस साल के लिए रहने वाली है। पर्यटन नीति जो टूरिज्म पॉलिसी है ये फाइव ईयर्स के लिए रहने वाली है। Rajasthan eco tourism policy, eco यहाँ से जो है आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये इकोलॉजी वाला इको है, ठीक है, इकोलॉजी वाला इको जिसमें आपके जितने भी नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं, जहाँ पे फॉरेस्ट और इन सब से रिलेटेड टूरिज्म को प्रोत्साहन दिया जाएगा राजस्थान के अंदर, उससे रिलेटेड ये पॉलिसी है। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं कि आर्थिक सुरक्षा सलाहकार परिषद का अध्यक्ष कौन होते हैं? मुख्यमंत्री होते हैं। सो जैसे हमने देखा कि पर्यटन सलाहकार समिति का अध्यक्ष मुख्यमंत्री होते हैं, वैसे आर्थिक सुरक्षा सलाहकार, ठीक है, सो इकोनॉमिक उन चीज़ों में एडवाइसेस देने के लिए आर्थिक सुरक्षा सलाहकार परिषद का अध्यक्ष कौन होते हैं? मुख्यमंत्री जी ही होते हैं। ये भी चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये जो आर्थिक सुरक्षा सलाहकार परिषद है, इसका उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? अरविंद मायाराम को नियुक्त किया गया। एंड ये क्वेश्चन आरपीएससी ने अभी जो कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम हुआ उसमें डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछ लिया कि आर्थिक सुरक्षा सलाहकार परिषद का उपाध्यक्ष किसे चुना गया है। ये अरविंद मायाराम को चुना गया है। क्वेश्चन रिपीट भी किया जा सकता है, आ, यही क्वेश्चन आपसे फिर से किसी और एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। सो आप ध्यान में रखेंगे किसको चूज़ किया गया है। आर्थिक सुरक्षा सलाहकार परिषद का उपाध्यक्ष सेवानिवृत्त एक आईएएस हैं अरविंद मायाराम जी, इनको चूज़ किया गया है, इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम उठा रहे हैं वो है राजस्थान राज्य उपभोक्ता विवाद स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल का जो है अध्यक्ष का पद किसने ग्रहण किया है? ये जस्टिस बनवारी लाल शर्मा ने किया है। ये क्वेश्चन भी इम्पॉर्टेंट है, स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल, ठीक है। तो हमें पता है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आया था अभी 2019 के अंदर, एक अमेंडमेंट एक्ट आया था, राइट। उसके थ्रू बोला गया कि हर स्टेट लेवल पे स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल्स बनाए जाएंगे, जहाँ पे जो भी कंज्यूमर्स को दिक्कत है वो जाके यहाँ पे अपनी जो है ऐसे कुछ कोर्ट्स वगैरह और रिड्रेसल कमीशंस और इन सारी चीज़ें बनाने की बात की गई। सो ये स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल के लिए किसको जो है इसका अध्यक्ष चुना गया है? बनवारी लाल शर्मा को चुनो, चुना गया है, जो कि जस्टिस, जस्टिस बनवारी लाल शर्मा को चुना गया है, ठीक है। इस आयोग में अध्यक्ष का कार्यकाल कितना रहने वाला है? या तो चार साल, ठीक है, या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स, जो भी पहले हो जाए, ठीक है, या तो वो चार साल कंप्लीट करेंगे या फिर बीच में ही अगर सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाते हैं तो उनको वो पद छोड़ना पड़ता है। मेन चीज़ आप ध्यान में रखेंगे, स्टेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल का ये जो पद ग्रहण किया है बनवारी लाल शर्मा ने। एंड दूसरी चीज़ कि चार वर्ष और सिक्सटी फाइव ईयर्स इनका जो है टाइम पीरियड रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि प्रदेश में नए मुख्य सूचना आयुक्त का पद ग्रहण किया है किसने? यह है डीबी गुप्ता ने, ठीक है। सो डीबी गुप्ता नए मुख्य सूचना आयुक्त का इन्होंने जो है पद ग्रहण किया है, किसने? डीबी गुप्ता जी ने किया है। सो डीबी गुप्ता।
डीबी गुप्ता ने किया है। सो डीबी गुप्ता प्रदेश के चौथे मुख्य सूचना आयुक्त हैं एंड दिसंबर 2023 तक इस पद पर ये रहेंगे। मेन चीज़ आप ध्यान में रखेंगे कि हमारे यहाँ पे सूचना आयुक्त मतलब कि जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, ठीक है, स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर की यहाँ पे बात की जा रही है। स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर का पद ग्रहण किसने किया है? डीबी गुप्ता ने किया है। एंड प्रदेश के चौथे मुख्य सूचना आयुक्त हैं, चौथे ये स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर हमारे राजस्थान के ये बनने वाले हैं। ओके, then हम बात करते हैं, एक और फैक्ट यहीं पे कवर कर लेते हैं कि हमारे यहाँ पे वर्तमान में मुख्य सचिव का पद जो है कार्यरत कौन चला रहे हैं, ठीक है, मुख्य सचिव का ये निरंजन आर्य, ये वर्तमान में प्रदेश के मुख्य सचिव पद पर कार्यरत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि 7 मार्च 2020 को प्रदेश जो है सरकार ने Rajasthan economic transformation advisory council इसका गठन किया। सो इस काउंसिल के अध्यक्ष कौन होंगे? इस काउंसिल के अध्यक्ष कौन होने वाले हैं? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। सो हमारे यहाँ पे एक Rajasthan economic transformation advisory council ये काउंसिल गठन की गई है। सो यहाँ से कुछ दो तीन फैक्ट्स आपको निकालने होंगे। पहली चीज़, कब गठित की गई थी ये काउंसिल? सेवेंथ मार्च 2020 को, 7 मार्च 2020 को Rajasthan economic transformation advisory council इसका गठन किया गया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जो है इसके अध्यक्ष होंगे। इसके अंदर एक क्लॉज ये भी रखा गया है, इसकी जो मीटिंग है छः माह में कम से कम एक बार इनकी जो है मीटिंग होनी चाहिए, इस तरीके का एक क्लॉज भी इसके अंदर रखा गया है। मेजर चीज़ आप ध्यान में रखेंगे कब इसका गठन किया गया है, क्या नाम है Rajasthan economic transformation advisory council and कौन इसके अध्यक्ष होंगे, हमारे जो मुख्यमंत्री हैं वो ही इसके अध्यक्ष होंगे। लास्ट आज का जो वीडियो है इसका लास्ट फैक्ट हम कवर करते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी जो अभी न्यूज़ में रहे थे, इनका नाम है कल्याण सिंह। आप जानते होंगे ये हमारे राजस्थान के अभी हाल ही में जो कलराज मिश्र हैं उनसे पहले ये गवर्नर थे कल्याण सिंह, ठीक है। इनका अगर हम देखें ये बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं, जहाँ से हमें चांसेस लगती हैं कि क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पहली चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा कि ये सीएम थे उत्तर प्रदेश के, ठीक है, एंड ये राजस्थान और हिमाचल प्रदेश के गवर्नर थे। तो राजस्थान के गवर्नर हैं तो ये तो हमें पता है, हिमाचल प्रदेश के भी ये गवर्नर रह चुके हैं, वहाँ का भी उन्होंने अतिरिक्त जो है एक्स्ट्रा चार्ज संभाला था, हिमाचल प्रदेश के भी रह चुके हैं एंड सीएम रह चुके हैं उत्तर प्रदेश के। सो ये दो तीन चीज़ें आपको इनके बारे में ध्यान में रखनी होगी कि पहली चीज़ कल्याण सिंह, इनका जो <clears throat> टाइम पीरियड है सेकेंड सितंबर दो हज़ार उन्नीस उन्नीस को ख़त्म हो गया था, ठीक है। सेकेंड सितंबर 2019 तक ये राजस्थान के गवर्नर थे, पाँच साल तक। पहली चीज़ आप ये ध्यान में रखेंगे। दूसरी चीज़ ये you know बहुत सारे बहुत ऐसे कम गवर्नर्स रहे हैं राजस्थान के अंदर जिन्होंने अपना जो पूरा पाँच साल का कार्यकाल है वो कंप्लीट किया हो। सो ये उनमें से एक है, ठीक है। तो ये सेवेंथ गवर्नर है जिन्होंने अपना जो पूरा कार्यकाल है वो कंप्लीट कर दिया था। ऐसे बहुत सारे गवर्नर रहे हैं, फोर्टी वन, फोर्टी टू के आसपास I guess forty one रहे हैं गवर्नर जिन्होंने अपना गवर्नर्स रहे हैं राजस्थान के अंदर, लेकिन सिर्फ कुछ सात ही हैं जिन्होंने अपना पूरा कार्यकाल कंप्लीट किया है। उनमें से ये हैं सेवेंथ वाले जो गवर्नर हैं वो कल्याण सिंह जी हैं। ये चीज़ आप एक ज़रूर इनके बारे में ध्यान में रखेंगे, ठीक है। सेकेंड सितंबर 2019 का जो है इनका टाइम पीरियड जो है कार्यकाल यहाँ पे ख़त्म हुआ था। ये हिमाचल प्रदेश के भी गवर्नर थे, राजस्थान के गवर्नर तो थे ही, एंड सीएम भी थे उत्तर प्रदेश के। तो स्टेटमेंट फॉर्म पे आ, के फॉर्म में हमसे इनसे भी रिलेटेड जो है कुछ एक दो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हमने जितनी भी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ थी उन सबको हमने कवर करने का कोशिश किया। I hope you enjoyed the video. Please uh, subscribe to our channel, like the video and share the video. Thank you for visiting Oliveboard.